हेलो बच्चों, this is batch announcement video by team competition for JEE 2025 aspirants जो ट्वेल्थ पास हैं, स्पेशली ड्रॉपर, और वो बच्चे जो अभी ट्वेल्थ में पूरा सिलेबस करना चाहते हैं उनके लिए भी ये यूजफुल हो सकता है। टीम कंपटीशन के फ़ायदे क्या हैं, अ, कैसे आप अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दे सकते हो टीम कंपटीशन के कोर्स की हेल्प से, वो हम इसी वीडियो में लास्ट में डिस्कशन करेंगे। मतलब इट इज़ नॉट लाइक कि वन साइज फिट्स ऑल वाली चीज़ है। We can give you highly customized course जो आपकी नीड के हिसाब से, जो भी आपकी प्रिपरेशन बैकग्राउंड है उसमें परफेक्टली फिट हो, ताकि अगर आप एक दिन में 12 घंटे पढ़ रहे हो तो आप 12 घंटे में अपने लिए ही पढ़ें। मतलब ऐसे नहीं कि बाकी लोग पढ़ रहे हैं इसलिए मेरे को भी कुछ चीज़ें पढ़नी पड़ रही हैं क्लास में बैठ के, जिससे आपकी एफिशिएंसी नीचे आ जाएगी, बैच जिसे बोलते हैं रैंक क्लास में थोड़ा सा नीचे आ जाएगा, वो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगा। But team competition gives you an flexibility कि आपकी जो रिक्वायरमेंट है वो सब्जेक्ट वाइज भी हो सकती है कि एक सब्जेक्ट अच्छा हो दूसरा थोड़ा सा वीक हो, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि प्रिपरेशन का लेवल हमने एक लेवल तक कर रखे हो, कुछ चैप्टर बहुत अच्छे कर रखे हो, तो कितने इतने बहुत सारे परमुटेशन कॉम्बिनेशन बन जाएंगे, उन सभी को एड्रेस करते हुए हम कस्टमाइज्ड कर सकते हैं आपकी प्रिपरेशन को, ताकि 12 घंटे में आपका टोटल नॉलेज फिल हो जो आपको रिक्वायरमेंट है, जिसके हिसाब से, जिसके लिए आपके पोटेंशियल के हिसाब से बेस्ट रैंक आ सके। तो उसके बारे में हम आप आगे डिस्कशन करेंगे। तो, uh, let's talk about this batch. This batch is for JEE 2025। और जैसे मैंने बोला कि ट्वेल्थ स्टैंडिंग बच्चा अगर पूरा कोर्स करना चाहता है तो वो भी इसको कर सकता है, क्योंकि इसमें हम उन बच्चों के हिसाब से ही पढ़ाते हैं जिन्होंने कभी प्रिपरेशन नहीं की है। तो अगर किसी ने कभी प्रिपरेशन नहीं किया तो उसको बिल्कुल बेसिक से बिल्कुल एडवांस तक ले जाना पड़ेगा, तो उनके लिए भी ये बैच है। बैच का नाम है PRAVEEN-V। स्टार्टिंग डेट है ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल 2024। अच्छा, अभी सेकंड मेंस के बाद कुछ बच्चे ऐसे होंगे कि, आ, कुछ बच्चे तो ऐसे होंगे जिन्होंने प्रिपरेशन नहीं की होगी बट मेंस ऐसे ही दे दिया होगा and they are very sure कि उनके ड्रॉप लेने वाला है, तो ऑफकोर्स उन्हें तो लेट करने का कोई सेंस ही नहीं बनता। कुछ बच्चे ऐसे होंगे कि जिनका परसेंटाइल अभी अच्छा नहीं आया होगा, आ, मतलब उन्हें सीट तो मिल जाएगी but they want better IIT and rank. तो अगर उन्होंने ऐसा करने का सोचा है तो I will say कि हमें और लेट नहीं करना चाहिए, क्योंकि जनवरी में फर्स्ट मेंस आएगा जहाँ पे बेस्ट चांस होता है बच्चे के पास लीस्ट कॉम्पिटिशन के अंदर बेस्ट परसेंटाइल लाने का, ताकि उसको, अ, जनवरी के आगे जो जून तक का टाइम है जब एडवांस होगा वो निर जिसे बोलते हैं किसी भी बाधा के बिना वो केवल एडवांस की तैयारी कर सके। तो उसके लिए इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि हम जनवरी में मेंस की तैयारी बहुत अच्छी करें। उसके लिए इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि हम प्रिपरेशन जल्दी से जल्दी चालू करें, ताकि हम, अ, जिसे बोलते हैं ना कि बिल्कुल विस्तार से अपनी प्रिपरेशन अच्छी तरीके से पूरी कंप्लीट कर पाएँ और उसके बाद एक रिवीजन की साइकिल और लग जाए तो बाकी लोगों से आप बहुत आगे निकल जाओगे। इसी के लिए ये बैच लाया गया है। एंड यहाँ पे you will have online recorded scheduled lectures you will have. And इस जो कोर्स कंप्लीशन है उसका टेंटेटिव डेट, uh, 30, uh, दिसंबर है। uh, ये टेंटेटिव मैंने क्यों बोला, क्योंकि डिपेंडिंग अपॉन की जनवरी में जो मेंस का एग्जामिनेशन है वो कब हो रहा है, मतलब वो 10 जनवरी को हो रहा है या फिर थर्टीएथ जनवरी को हो रहा है, दोनों में काफ़ी डिफरेंस आ जाता है। तो उसके हिसाब से हम थोड़ा बहुत चेंज भी कर सकते हैं इसको। मतलब ये जो प्रिपरेशन है ये हमारी हाईली डायनेमिक है एंड it will depend कि बाहर की सर्कमस्टांसेस कैसी हैं। क्योंकि लास्ट ईयर मैंने काफ़ी बच्चों को ऐसे देखा था कि वो मतलब कोटा में उन्होंने एडमिशन लिया और उनको बोल दिया कि, कि हमारा तो बैच जो कोर्स है वो थर्टीएथ जनवरी को ख़त्म होगा। मालूम पड़ा कि हमारा जो मेंस फर्स्ट है वो उससे पहले ही हो रहा है, तो भी वो मतलब वहाँ फ्लेक्सिबिलिटी नहीं थी। उनका जो कोर्स था जो थर्टीएथ जनवरी को उन्होंने प्रॉमिस किया था वो और आगे चला गया, वो मतलब मार्च में जाके फिनिश हुआ, तो जिससे बच्चे का जनवरी वाला परफॉर्मेंस हाईली कॉम्प्रोमाइज़ हो गया। But we can adjust our course की स्पीड और बाकी बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिनको हम एडजस्ट करके जब एग्जामिनेशन होगा उससे पहले ऑप्टिमम टाइम पे फिनिश कर सकते हैं, ताकि बच्चे की रिवीजन भी हो जाए, अच्छी तरीके से कोर्स कवरेज भी हो जाए, अच्छी प्रैक्टिस भी हो जाए मेंस के लिए। तो इसलिए ये टेंटेटिव डेट है। Faculty team A B G sir, A L K sir, myself and Neeraj sir होगा। रिवीजन के लिए लास्ट में मेंस के रिवीजन के लिए हमारा एक चैम्प कोर्स है, वो भी इसी के अंदर इंक्लूडेड है। अच्छा, ये चीज़ मैंने और देखा है कि कुछ कुछ बच्चे क्या करते हैं कि मार्केट में से तीन चार हज़ार के कोर्स भी मिलते हैं, बट वो बेयर बोन कोर्सेज होते हैं, मतलब उसमें कुछ क्लासेस चल रही होती हैं जिसमें पाँच दस हज़ार बच्चा एक साथ पढ़ रहा होता है। तो ऑफकोर्स वहाँ सब बच्चों के हिसाब से तो नहीं पढ़ा जा, जा सकता। वहाँ मतलब पाँच लाख रैंक का भी बच्चा बैठा है और वो बच्चा भी बैठा है जो पाँच हज़ार एस्पायर कर रहा है, तो उनके तो जिसे बोलते हैं ना कि लेवल में हेल एंड हेवन का डिफरेंस होता है, तो ऐसी लाइव क्लासेस प्रैक्टिकली बेकार हो जाती हैं, ठीक है। अब उसके बाद जब उसे और चीज़ें चाहिए होती है कि हमें डाउट अच्छे से क्लियर करना है, क्योंकि हो सकता है कि बॉट आपके डाउट एग्जैक्टली समझ ही ना पाए कि आपको क्या दिक्कत है, तो फिर वो बोलते हैं कि अच्छा ये एडिशनल कोर्स ले लो, ये एडिशनल कोर्स ले लो, ऐसे कोर्स कर करके फिर वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली पड़ जाता है। अच्छा कॉस्टली तो एक बात है, बट जब ये टाइम के ड्यूरेशन में होता है कि मान लिया हमने दूसरा कोर्स हमें दो महीने बाद ऑफर किया गया, फिर तीसरा कोर्स तीन महीने बाद ऑफर किया गया या मैंने लिया नीड के हिसाब से, तब तक ये बहुत जिसे बोलते हैं ना स्मूथ प्रिपरेशन हमारी बहुत नहीं चल सकती, बहुत ज़्यादा ऊपर खबड़ हो जाता है, जिससे जो रैंक है वो हाईली कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है। तो यहाँ पे हम जो करा रहे हैं, मतलब जो भी हमारी फ़ीस है, and that fees is twenty nine thousand nine hundred, इसके अंदर each and everything is included जो भी हमारी ऑफरिंग है। ऐसा नहीं कि हम बोलेंगे बिट सेट के टेस्ट सीरीज देनी है तो ये इतना हज़ार रुपये और एक्स्ट्रा दे दो, नहीं। बिट सेट की टेस्ट सीरीज हो, uh, जैसे बोलते हैं नॉर्मल लेन हो, फास्ट लेन हो, सी क्यूब हो, चैम्प हो, कैट्स हो, uh, बहुत सारे मटेरियल ऑफकोर्स इसी के अंदर इंक्लूडेड है, बहुत सारी टेस्ट सीरीज़ हैं, यू जी डबल ई की टेस्ट सीरीज़ हो गई, बिट सेट की टेस्ट सीरीज़ हो गई, डब्ल्यू बी जे ई की टेस्ट सीरीज़ हो गई, और बहुत सारी चीज़ें बच्चे क्योंकि अलग अलग एग्जाम भी देंगे आगे जाके, तो ऐसा नहीं कि उनको सब जगह पैसे देने पड़ रहे हैं, एक बार सभी कुछ इसी अम्ब्रेला के अंदर है, ताकि एक कोहेसिवनेस बनी रहे, एक यूनिफॉर्मिटी बनी रहे टेस्ट सीरीज मेंस और एडवांस की यहीं पे। और खूब नंबर ऑफ टेस्ट है, मतलब बच्चे इतने दे ही नहीं पाएंगे, हमने तो बहुत सारे टेस्ट बना रखे हैं, क्योंकि we have an advantage of फोर अनइंटरप्टेड जिसे बोलते हैं cycles which we have already run successfully, और उसमें जो भी हर साल जो इम्प्रूवमेंट होता है वो इम्प्रूवमेंट और होता चला जाता है, ताकि चीज़ें हाईली इफेक्टिव एंड एफिशिएंट हो जाए हर लर्निंग के साथ। तो ये जो चार सक्सेसफुल साइकिल हमने रन किया है, that is going to help you a lot, because पिछली बार जो बच्चों ने गलती की होगी और जो हमने पैटर्न पकड़े के बच्चे यहाँ यहाँ गलती करते हैं उसको हमने इनकॉर्पोरेट किया है अपनी टीचिंग के अंदर। टीचिंग के अंदर प्लस जो ऑफरिंग्स हैं बहुत सारी तरीके से बच्चों को दिया जाता है कि chapter wise P Y Q provide किए, बहुत सारी चीज़ें हैं। मतलब अब प्रिपरेशन पहले की तरह नहीं रह गया कि क्लास में जाओ बैठो कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लो टेस्ट दे आओ। अभी तो बहुत सारी जिसको बोलते हैं ना कि साइंटिफिक प्रिपरेशन हो गया। जैसे पहले होता था ना कि बच्चा दौड़ने जा रहा है बस हाई स्पीड होनी चाहिए, ठीक है, जो हाई जो ज़्यादा तेज दौड़ लेगा वो जीत गया। बट अब चीज़ें इतनी ज़्यादा साइंटिफिक हो गई हैं कि लोगों, लोग मतलब पॉस्चर पे काम करते हैं कि जो एयर रेजिस्टेंस है वो मिनिमम हो, ठीक है, फिर वो एक एक मसल पे काम करते हैं ताकि वेट मिनिमम हो और जैसे बोलते हैं ताकत उसमें मैक्सिमम हो ताकि वो तेज़ दौड़ पाए। इसी तरीके से अब जेई की प्रिपरेशन है, क्योंकि पहले और अभी में अभी बहुत ज़्यादा वॉल्यूमनेस प्रिपरेशन है, क्योंकि पिछले 10-20 साल से जो क्वेश्चंस आ रहे हैं, हर बार जो नया क्वेश्चन आता है वो हमारे सिलेबस में ऐड होता चला जाता है। तो it is very important to जज, क्योंकि बच्चे के पास टाइम तो 24 घंटे, उसमें से 10-12 घंटे ही एफिशिएंटली पढ़ सकता है। तो it is very very important to जज कि क्या चीज़ बच्चे को देनी चाहिए, कब देनी चाहिए। This is also very important. मतलब ऐसा नहीं है कि जैसे हम बोलते हैं ना कि एक किराने की दुकान है, उसके पास सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, बट वो शेफ़ थोड़ा ना बन जाएगा। सारी चीज़ें अवेलेबल होने से शेफ़ थोड़ा ना बन जाएगा। शेफ़ को पता होता है कि क्या चीज़ कितनी मात्रा में कब डाला जाता है, तब जाके एक परफेक्ट रेसिपी बनती है। वैसे ही प्रिपरेशन वाले में बहुत सारे लोग क्या है कि टेलीग्राम से इधर उधर जुगाड़ कर लिया, किसी ने यहाँ से शीट डाउनलोड कर ली, वहाँ से टेस्ट पेपर ले लिया, बट वो कोहेसिव प्रिपरेशन नहीं बन पाती। वो मतलब उसी पंसारी की तरह के उनके हाथ में सारी चीज़ें हैं, बट उसे पता नहीं क्या चीज़ कब मिक्स करनी है, कैसे मिक्स करनी है। तो टीम कंपटीशन का अगर आप कोर्स लेते हो तो आपको शुरू से लेके एंड तक आपकी नीड के हिसाब से, पर्सनल नीड के हिसाब से each and everything will be provided within this. मतलब इसके अलावा आपको कुछ खर्च करने की जरूरत नहीं है। और अभी मतलब प्रिपरेशन क्या है, जब लास्ट में जाके काउंसलिंग होती है वहाँ तक बच्चे हमारे साथ ही जुड़े होते हैं और हम एक एक स्टेप पे बच्चे को गाइड करते हैं। मतलब this is the one stop complete solution of all your worries जिसको बोलते हैं, या फिर जो जो भी प्रॉब्लम आ सकती है, एक सब्जेक्ट वीक हो गया, एक दो चैप्टर में फोबिया हो गया, ईच एंड एवरीथिंग आप नाम लो किसी भी प्रॉब्लम का, उसका सोल्यूशन हमारे पास अवेलेबल है। मतलब we have more than thirty offerings course wise. अब ऐसा नहीं कि सारे के सारे थर्टी जो हमने कोर्सेज बना रखे हैं छोटे छोटे या ऑफरिंग्स हैं वो हर बच्चे के लिए यूजफुल है, बट ऐसा हो सकता है एक बच्चे के लिए ये दस यूजफुल है, दूसरे बच्चे के लिए जो हमारी ऑफरिंग है उसमें से पंद्रह ऑफरिंग यूजफुल है उसके प्रिपरेशन लेवल एंड आईक्यू के हिसाब से एंड जितना भी वो मेहनत करता है उसके हिसाब से। बट वो कौन सी अवेलेबल है, कौन सी मतलब उसके लिए सूटेबल है, that we will be telling. और इसी के लिए हम गाइडेंस सेशन भी लेते हैं वीकली, ताकि बच्चा अपने ट्रैक से अगर थोड़ा सा भी हटे तो उसको वापस ट्रैक पे लाया जा सके। काफ़ी कभी बच्चे ऐसे होते हैं कि वो गलत गाइडेंस की वजह से वो ट्रैक से इतने हट जाते हैं कि वापस आना पॉसिबल ही नहीं होता।
तो here you are suppose to get, जितने भी टीचर्स हैं they have decades का एक्सपीरियंस कोटा में पढ़ाने का, मतलब टॉप टेन से लेके दस लाख की रैंक तक के सारे बच्चों को पढ़ा रखा है। तो जो breadth and length and breadth of experience है that you are not going to get anywhere. Plus जो भी पिछले चार साल में हमने ऑनलाइन में देखा है कि बच्चों को कैसे हाईली कस्टमाइज्ड एफिशिएंट कोर्स दिया जा सकता है, that thing we have also included. तो जो क्लास की फ्रीक्वेंसी होगी ऑफकोर्स सिक्स डेज पर वीक होगी। तो लास्ट ईयर अगर कोई बच्चा मान लिया बारहवीं में पढ़ रहा था तो उसे बोर्ड का भी ध्यान देना पड़ता होगा, बट अभी तो कुछ नहीं, केवल जेई की प्रिपरेशन है, सारा टेंशन हमारा है। बस तुम्हें क्या करना है कि एक दिन में दस से बारह घंटे पढ़ना है, ये ठीक है। उसमें पाँच छः घंटे की क्लास हो जाएंगी, पाँच छः घंटे का होमवर्क और ये सब हो गया। मटेरियल, बुक्स बुक्स कहीं कुछ तुम्हें लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Each and everything we will provide, ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो ये सब चीज़ें ढूंढने में। आपका काम केवल क्या होना चाहिए, पढ़ना, पढ़ना एंड पढ़ना, ताकि आपकी बेस्ट पॉसिबल रैंक लाई जा सके, ठीक है। Number of lectures are given. जो इस बैच का एक्सेस है ऑफकोर्स जेईई एडवांस नहीं हो जाता जब तक आपके पास इस बैच का एक्सेस रहेगा। कोर्स के फीचर्स, अच्छा उससे पहले इंक्वायरी अगर इसके बाद भी कोई uh, पूछना है आपको तो इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हो, tetra eight tetra zero two one, ठीक है, या फिर seven four one zero nine zero zero nine zero one nine zero six nine zero seven nine zero eight. ये सब नॉर्मल नंबर है, किसी पे भी कॉल कर सकते हो, मतलब तुम्हारा पैसा नहीं लगेगा। जैसे बोलते हैं ना कि कोई कोई पेड नंबर होता है, वैसा नंबर नहीं है, नॉर्मल नंबर है, ठीक है। तो to register in the course you can go to the link which is given in the description and उसको फॉलो करके आप रजिस्टर कर सकते हो, या फिर directly online dot competition dot com पे PRAVEEN-V बैच के नाम से सर्च कर सकते हैं। ओके, कोर्स के फीचर देखते हैं। शेड्यूल्ड रिकॉर्डेड लेक्चर मिलेंगे ऑफकोर्स, मतलब डिसिप्लिन बनाए रखने के लिए हम उसको शेड्यूल करेंगे, बट ऑफकोर्स इसमें और भी लेक्चर्स और भी फॉर्म में मिलेंगे, क्योंकि कुछ बच्चे ऐसा हो सकता है कि जिसकी प्रिपरेशन अच्छी है वो तो बोलेगा मेरे को पाँच चैप्टर करने हैं मैथ में, दस चैप्टर करने हैं केमिस्ट्री में और छः चैप्टर करने हैं फिजिक्स में, ये करके मेरे को तो प्रैक्टिस स्टार्ट करनी है। तो उसके लिए भी हमारे पास फैसिलिटी अवेलेबल है इसी कोर्स के अंदर। तो शेड्यूल्ड रिकॉर्डेड लेक्चर तो ऑफकोर्स जो बच्चा मतलब बिना दिमाग लगाए, जिसने अभी ढंग से प्रिपरेशन नहीं की है या फिर की है बट इफेक्टिवली नहीं की है, वो जो चीज़ फॉलो करेगा that will be totally scheduled, और उसको अगर वो फॉलो करता है तो उसका भी डिसिप्लिन बना रहेगा, ठीक है। Complimentary physical copy of the material will be sent ताकि आपका स्क्रीन टाइम कम हो। Graded study material you will get कि पहली एक्सरसाइज मेंस को समर्पित हो गई, सेकंड वाली एडवांस के लिए हो गई, फिर पी वाई क्यू हो गया, फिर डी पी पीज हो गया, फिर उसके बाद एक्स्ट्रा एज होता है कि जो हमें मान लिया पाँच सौ के अंदर रैंक लानी है एडवांस में, उसके लिए मतलब मटेरियल की कोई कमी नहीं है, तुमसे खत्म ही नहीं होगा। Ninety nine point nine nine percent बच्चों से मटेरियल खत्म ही नहीं होगा, इतना एग्जॉस्टिव बना रखा है। तो और कौन सी बुक करें ये सब की क्वेश्चन ही नहीं उठेगा, क्योंकि जो भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन है वो हमने ऑलरेडी छांट के डाल रखे हैं अपने मटेरियल में। Next is text and video solution है, जो भी मटेरियल है उसका टेक्स्ट और वीडियो सोल्यूशन अवेलेबल है ऑफकोर्स।
डाउट सॉल्विंग 24/7 आप टेलीग्राम पे पूछ सकते हो, वरना डेली लाइव डाउट काउंटर होता है। मतलब एक स्लॉट हो गया मान लिया 10 बजे से 11 बजे तक, जिसमें फिजिक्स के डाउट आप जूम पे जाके डायरेक्टली लाइव पूछ सकते हो one on one with teachers, every day that is available. फिर वीकली गाइडेंस सेशन होता है ताकि बच्चा अपने पटरी से ना उतरे और वो जो भी दिक्कत फेस कर रहा है, हो सकता है कि क्योंकि मार्केट में तो बहुत सारा अनक्वालिफाइड गाइडेंस लिखता है, मैंने देखा हुआ है कुछ बच्चों को कि किसी बच्चे का 85 परसेंटाइल आया हुआ है, ये ठीक है, उस बच्चे से बाकी बच्चे ज्ञान ले रहे हैं कि कैसे पढ़ना चाहिए कैसे नहीं पढ़ना चाहिए, उसे खुद ही नहीं पता, पहले उसे वो अपना तो सुधार ले, दूसरे का क्या ज्ञान देगा। ऐसा मैंने बहुत जगह देखा है। और ऐसा हो सकता है कि अच्छे आईक्यू का बच्चा है, भले ही उस इंफॉर्मेशन के अभाव में उसकी प्रिपरेशन गलत डायरेक्शन में चली जाती है क्योंकि उसको किसी दूसरे बच्चे ने गुमराह कर दिया। तो इस बात के लिए हमारा time to time guidance session चलता है ताकि बच्चा पढ़ाई पे ध्यान दे और एफिशिएंटली कर सके। अच्छा, इसमें बोर्ड सपोर्ट भी हम देते हैं कि कोई बच्चा हो सकता है कि 75% तक नहीं पहुंचा हो तो उसने हो सकता है एक दो सब्जेक्ट में इंप्रूवमेंट दे रखा हो, तो that kind of support is also present because IIT JEE की जो तैयारी कर रहा है वो तो सीबीएसई बेस्ड ही है, एनसीईआरटी बेस्ड ही है, तो 90% तो उसका हो रखा होता है। अब उसे बोर्ड के लिए ऐसा नहीं कि वो पूरी बोर्ड की बुक दोबारा पढ़े, तो उसके लिए हमने ऐसे कोर्सेज बना रखे हैं कैप्सूल टाइप कि जिसको करके वो बोर्ड में भी अच्छा परफॉर्म कर सकता है, क्योंकि अगर उसने जेई की प्रिपरेशन किया तो 90% उसका काम हो गया, ताकि जिसे बोलते हैं डुप्लीकेशन ऑफ वर्क ना हो, वो ऐसा ना हो कि सेम चीज़ दो दो बार कर रहा है इनएफिशिएंट वे में और उसका टाइम वेस्ट हो गया बहुत सारा, जबकि उसकी रैंक 500 और बूस्ट की जा सकती थी उस टाइम को यूटिलाइज करके। तो इसमें हमारे पास P C M and English ये अवेलेबल है और कुछ नहीं है, ठीक है। बाकी जैसे बिट सेट हो गया, डब्ल्यू बी जे ई हो गया, यू जी डबल ई हो गया, इस तरह के भी हम जिसे बोलते हैं टेस्ट सीरीज अवेलेबल कराते हैं लास्ट में उस बच्चे के लिए जो बाकी भी एग्जाम देना चाहता है, ताकि वो टेंशन फ्री रहे, उसका काम बस पढ़ाई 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 हो, कौन सा फॉर्म कब आता है, कैसे भरा जाता है, ये सारी चीज़ें हम करते हैं ताकि बच्चे का टाइम वेस्ट ना हो, क्योंकि time is the most important factor for a student, specially जो ड्रॉपर बच्चा है उसके लिए तो लास्ट चांस है ये। One step solution for all information also, authentic information is very important, क्योंकि हर साल हमारे पास बच्चे आते हैं कि हमें तो ये बोल दिया गया था कि ऐसे मत करो, वैसे कर सकते हैं, ऐसे प्रिपरेशन कर सकते हैं, वन शॉट से पढ़ के प्रैक्टिस कर लो, तो ऐसे जो उल्टे सीधे उनको गाइडेंस मिलते हैं उससे भी बहुत ज़्यादा टैलेंट बर्बाद होता है। इसलिए भी ऐसे भी बच्चे हैं जिनको इस वजह से ड्रॉप करना पड़ गया कि उनको ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन नहीं मिला, ठीक है। तो that you are going to get over here. Smooth functioning course completion on time, जैसे हमने बोला कि पिछले चार साइकिल में हमने चारों बार कोर्स कंप्लीट किया है बिल्कुल टाइम पे, मतलब each and everything is fixed. बस एक डायनामिक रिस्पॉन्स होता है कि जेई ने पंद्रह दिन पहले पेपर कर दिया तो हम उसको दो महीने पहले तो वो यूजली बताते ही ये पेपर कब है, तो हम उसको अपने हिसाब से जिसे बोलते हैं ना एडजस्ट कर लेते हैं ताकि बच्चे का बेस्ट रहे, ठीक है।
ओके, तो customization is the key word जिसको हम बोलते हैं कि बाहर क्या हो गया कि मान लिया मेरे को नीड कुछ एक्स चीज़ पढ़ने की है और क्लास में एक्स वाई जेड पढ़ाया जा रहा है, ठीक है, वाई जेड की मेरी नीड ही नहीं है, बट फिर भी मेरा टाइम वेस्ट हो रहा है वो वाई और जेड पढ़ने में, क्योंकि बाकी क्लास के कुछ बच्चों को वो पढ़ना है। तो इसलिए जो इनएफिशिएंट तरीका हो गया कि मतलब बारह घंटे में मैंने जो एफर्ट डाला या क्लास के अंदर जो डेढ़ घंटा है उसके अंदर मैंने एफर्ट डाला, तो हो सकता है मेरे काम का एक घंटा हो, आधा घंटा मेरा वेस्ट हो रहा हो, पूरे साल ऐसा चलेगा तो हेल एंड हेवन का डिफरेंस आ जाएगा। तो यहाँ पे कंपटीशन में you are going to get customized, मतलब you can make it yourself, of course teacher के गाइडेंस में उनसे पूछ के आपको कस्टमाइज्ड इनपुट दिया जाएगा ताकि आपकी बेस्ट रैंक आए, ठीक है। प्रबल बैच हो गया, फास्ट लेन हो गया, सी क्यूब हो गया, ये सारी चीज़ें इसी फीस के अंदर इंक्लूडेड है। मतलब it there is no hidden cost, जैसे बाकी जगह होता है ना कि शुरू में तो पाँच हज़ार देके घुस गए बट फिर जेब में से पैसा निकला ही जा रहा है, निकला ही जा रहा है, ऐसा यहाँ पे कुछ भी नहीं है, ठीक है। ओके, तो कंपटीशन एडवांटेज क्या है कि हो सकता है कि uh, बहुत सारी चीज़ें हैं, मतलब कोई भी जैसे बोलते हैं ना कि बच्चे को इतनी सारे चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं, हर चैलेंज आप think of anything, we have a solution और कोर्स और स्ट्रैटेजी उससे डील करने के लिए। तो अगर लास्ट चांस है तो हो सकता है किसी बच्चे को चैप्टर फोबिया हो, we have answer to that, उसको कैसे डील करते हैं, चैप्टर वाइज मोर प्रैक्टिस। किसी बच्चे को ऐसा हो सकता है कि उसने तीन चार टेस्ट दे के देखा कि यार मेरा इस पर्टिकुलर चैप्टर में मार्क्स सही से नहीं आ रहा, इसका मेरी टेंडेंसी होता है छोड़ने का, तो मैं इसमें और प्रैक्टिस करना चाहता हूँ इसी चैप्टर चैप्टर की, तो that facility is also available. Course completion के बाद रिवीजन इज वेरी इंपॉर्टेंट, वो एक जिसे बोलते हैं शॉर्ट इन द आर्म देता है हमें अच्छा परफॉर्म करने के लिए। बहुत सारी जगह रिवीजन नाम की कोई चीज़ ही नहीं है, वो तो बस एक बार कोर्स कंप्लीट करा के छोड़ देते हैं अनाथों की तरह, फिर बच्चा भटक रहा है। कोर्स कंप्लीट कराने के लिए जो छः महीने, या फिर कुछ बच्चे बोलते हैं रिवीजन के लिए वो वापस एक नया कोर्स बेचना चालू कर देते हैं, ये ठीक है। अब बहुत सारे बच्चे उसको नहीं ले पाते, तो वो तो ऐसे हो गया कि ट्रैप में फंस गए। तो revision is also very important factor. अगर छः महीने पढ़ाना जितना इंपॉर्टेंट है, लास्ट में रिवीजन भी उतना इंपॉर्टेंट है। और रिवीजन भी मेंस के लिए अलग होता है, एडवांस के लिए अलग होता है। फिर कोई बच्चा बिट सेट देना चाहता है तो बिट सेट में एक एल आर वाला पोर्शन, एक इंग्लिश वाला पोर्शन अलग आता है, तो वो हम <clears throat> बच्चे को प्रोवाइड कराते हैं बिट सेट बूस्टर के नाम पे। बिट सेट की टेस्ट सीरीज प्रोवाइड कराते हैं जिसमें बहुत सारे टेस्ट होते हैं कि बच्चा बिट सेट में भी अच्छा कर पाए। सेम चीज़ यू जी डबल ई के भी हम टेस्ट कराते हैं, डब्ल्यू बी जे ई के भी टेस्ट कराते हैं। Doubt solving at my time, मतलब माई लेजर, अभी ऐसा होता है ना कभी कभी डाउट काउंटर लगते हैं ऑफलाइन क्लासेस में, वहाँ पे फिर बहुत ज़्यादा भीड़ जाती है, तो एक डाउट पूछने के लिए हो सकता है बच्चे को एक घंटा वहाँ पे वेट करना पड़े बस एक डाउट के लिए, तो that is not efficient way.
ठीक है। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि क्लास खत्म होने के बाद डाउट काउंटर लग गया, अब उसे भूख लग रही है बच्चे को, वो वहाँ से जाना चाहता है, तो वो हो सकता है कि शाम को पाँच बजे डाउट पूछना चाहते हो, तो अपने टाइम से हिसाब से पूछना चाहते हो तो of course we have Telegram facility, वहाँ पे आप पूछ सकते हो। लाइव डाउट पूछना सकते चाहते हो तो दैट इज ऑल्सो अवेलेबल, कि टीचर से वन टू वन पूछना चाहते हो तो जो जूम सेशन है वहाँ पे आप डाउट पूछ सकते हो। तो किसी भी तरह की प्रॉब्लम हो, मतलब ये नौ दस चीज़ें होंगी, दूसरी ये होगी कस्टमाइजेशन, बोर्ड में इंप्रूवमेंट करना है, वी हैव आंसर, ठीक है। Want to finish course early, कुछ बच्चे ऐसे थे जैसे उनका सेवेंटी परसेंट कोर्स बहुत अच्छा हो रखा है, थर्टी परसेंट नहीं हो रखा, तो अगर वो किसी नॉर्मल कोचिंग में जाते हैं तो पूरा हंड्रेड परसेंट पढ़ेंगे उसी पेस पे और फिर दिसंबर में जाके उनका कोर्स खत्म होगा। बट नहीं, अगर किसी ने सेवेंटी परसेंट कर रखा है तो this is a huge advantage. उस एडवांटेज को वेस्ट थोड़ा करना चाहिए। जो बचा हुआ थर्टी परसेंट है उसमें अच्छा करके फिर वो जबरदस्त प्रैक्टिस स्टार्ट करे ताकि वो मेंस वन में 99.99 तक पहुंच जाए आराम से, पहले ही मेंस में। और पहले मेंस में पहुंचेगा, मेंस की टेंशन खत्म, फिर बचा हुआ टाइम, अ, वो एडवांस को डिवोट कर सकता है, तो फिर एडवांस में बेस्ट रैंक आएगा। पाँच छः महीने उसको एडवांस में केवल क्वेश्चन प्रैक्टिस होगी, क्योंकि थ्योरी तो उसका इधर ही हो गया, वहाँ पे केवल क्वेश्चन प्रैक्टिस होगा। तो क्वेश्चन प्रैक्टिस अगर कोई पाँच छः महीने करेगा लगातार एडवांस का तो उस अलग ही लेवल पे पहुंच जाएगा, ठीक है। क्यूमुलेटिव रिवीजन के लिए ऑफकोर्स डी पी पीज मिलती है हमको कि, अ, जैसे बोलते हैं कि मेरे को एक महीने बाद रिवीजन करना है पुराने सबका और मेरे पास टाइम अवेलेबल है प्रैक्टिस करने का, तो वी विल, मतलब we will have, uh, D P P जो आप, जिससे आप कर सकते हो। Some chapters are very good, तो उसमें एक हल्का सा ब्रशअप चाहिए तो उसके लिए हमारे पास फास्ट लेन के लेक्चर है। मतलब मेरे को पढ़ना भी है बट पूरा डिटेल में बिल्कुल जीरो से लेके एडवांस तक नहीं पढ़ना, ये ठीक है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट होगा। तो जो हमारे नॉर्मल लेन के लेक्चर है वो तो बिल्कुल बेसिक से एडवांस तक ले जाते हैं, क्योंकि ये तो उस बच्चे के लिए भी है जो पहली बार पढ़ रहा है। बट अगर कोई बच्चा ऐसा है कि मेरे को पढ़ना भी तो है, पढ़ना तो है बट इतना डिटेल, मतलब इतना डिटेल तो नहीं बोलेंगे, इतना आराम आराम से नहीं पढ़ना, तो उसके लिए we will give you fast lane के लेक्चर्स इसी कोर्स के अंदर। थ्योरी गुड प्रैक्टिस लेस, ये भी हो सकता है कि मेरे को एक बार बस थ्योरी का हल्का सा रिवीजन करना है, पढ़ना नहीं है, रिवीजन करना है, क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है। Again we have a solution. One subject ultra weak, ठीक है। नोट्स मेकिंग, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि हमें नोट्स बनाने में बहुत सारा टाइम चला जाता है दिन का, तो उससे बढ़िया तो हमारे पास जो नोट्स हैं डिजिटली अवेलेबल हैं, उन्हीं की दो बार रिवीजन कर लें नोट्स बनाने में, हो सकता है कि दो बार रिवाइज हो जाए, तो that is, that would be more effective. वैसे हम खुद नोट्स बनाते हैं, दैट इज बेटर, क्योंकि हमें चीज़ें याद रहती हैं। बट अगर मान लिया मैंने एक बच्चे से बात की, बोलता है कि नोट्स बनाने में मेरे को डेढ़ घंटा लग जाता है एक सब्जेक्ट का, डेढ़ घंटे के लेक्चर को देख के डेढ़ घंटा वो नोट्स बनाने में लगाता है, और वो बोलता है कि जब मैं नोट्स बनाता हूँ मेरे दिमाग में कुछ नहीं जा रहा होता है। अगर दिमाग में कुछ नहीं जा रहा तो फिर क्या फ़ायदा है ऐसे नोट्स बनाने का, फिर तो तुम सीधा सीधा पीडीएफ ही यूज़ कर सकते हो और उसको रिवाइज करो ताकि तुम्हारे दिमाग में जाए, वो दिमाग में बैठे। तो each and everything is, uh, provided over here. Unqualified advice, जैसे मैंने बोला कि बहुत सारे आ, मतलब IIT JEE में या फिर एन आई टीज़ में या फिर प्राइवेट कॉलेज में पढ़ने वाले बच्चे जिनको एक्सपीरियंस नहीं, उन्होंने केवल अपना केस देखा है, तो वो सोचते कि अच्छा ऐसे करने से ऐसा हो जाएगा। ऐसे थोड़ा होता है। बहुत मतलब एक कहावत है कि we should all all only believe on data, ठीक है, ये कहावत है, जब तुम I T I T में आगे जाके पढ़ोगे तब तुम्हें समझ में आएगा। बिजनेस सर्कल्स में ये चलती है। तो वैसे ही बहुत सारी जो हमारे अजम्पशन होते हैं कि ऐसा करने से हो जाएगा, स्पेशली कुछ कुछ पेरेंट्स जिन्होंने 10-15 साल पहले प्रिपरेशन की होती है, 20 साल पहले प्रिपरेशन की होती है, वो बच्चे को गलत गाइड करने लगते हैं क्योंकि वो अपने पर्सपेक्टिव से सोच रहे होते हैं, और जबकि चीज़ें ग्राउंड पे पूरी तरह चेंज हो गई। एक तो ये चीज़ हो गई, या फिर दूसरा बच्चा ऐसा होता है कि जो अभी सेलेक्ट हुआ है वो फिर दूसरों को ज्ञान देता है कि ये कर लो वो कर लो। हो सकता है भाई दो इंसान बिल्कुल अलग होते हैं, दोनों को पढ़ने का तरीका, I Q, exposure, preparation level totally अलग अलग होता है। तो उसके लिए जो लाभदायक है वो दूसरे के लिए लाभदायक नहीं हो सकता, उसके लिए हो सकता है वो जहर। तो इसलिए क्वालिफाइड जिसको बोलते हैं एडवाइस लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मतलब बहुत सारे लोग अच्छा I Q होते हुए भी इसकी वजह से इस जगह टेलीग्राम पे गलत एडवाइस दे रहे हैं, रेडिट पे गलत एडवाइस दे रहे हैं। मतलब वो एडवाइस दे रहे हैं जो जो बच्चा रेडिट पे बैठा है मोस्ट ऑफ देम, या फिर टेलीग्राम पे बैठ के जो एडवाइस दे रहा है, काफ़ी बच्चे ऐसे हैं जो अभी खुद ही पढ़ रहे हैं। तो जो इतना फ्री है कि अपनी जेई की प्रिपरेशन को छोड़ के वहाँ एडवाइस दे रहा है, तो वो क्या ही एडवाइस दे रहा होगा, उसका क्या ही परसेंटाइल आ रहा होगा। इवन परसेंटाइल अच्छा भी आ जाए तो that does not mean कि वो सभी के लिए एक जैसा है, सभी की रिक्वायरमेंट अलग अलग होती है। ठीक है, कोर्स करेक्शन प्लस मोटिवेशन के लिए जैसे हमने बोला कि टाइम टू टाइम हमारे सेशंस होते हैं ताकि बच्चा वन टू वन फैकल्टी से बात कर सकता है कि मेरी प्रिपरेशन में ये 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 दिक्कत चली है, इसको मैं कैसे सही करूँ, and that is very important. मतलब ऐसा हो सकता है कि फैकल्टी से तुम दो मिनट बात करो, वो अपने एक्सपीरियंस से तुम्हें ऐसा चीज़ बता दे जो तुम्हें क्लिक ही ना करे, या बहुत सारी रास्तों में हम कंफ्यूज हो जाएं, कुछ बच्चे इधर उधर से देख जाते हैं कि उस इन्फ्लुएंसर ने तो ये बोला, इसने ये बोला, इसने ये बोला, अब सही कौन सा है। तो यहाँ पे आपको सही एडवाइस मिलेगा, because we want कि हमारे यहाँ जो बच्चा पढ़ रहा है उसका बेस्ट पॉसिबल रिजल्ट आए, और वो जब भी पॉसिबल है जब उसे ऑथेंटिक चीज़ें बताई जाए, चाहे उसे अच्छा लगे या ना लगे। ये ठीक है, हम वो चीज़ नहीं बोलेंगे जो आप सुनना चाहते हो, हम वो चीज़ बोलेंगे जो आपके लिए अच्छा है, जो आपके लिए बेस्ट पॉसिबल रिजल्ट आएगा। ठीक है, studying for the first time, तो ऑफकोर्स जो हमारा नॉर्मल लेन है वो इसी बात को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है कि बच्चा पहली बार पढ़ रहा होगा तो बिल्कुल जीरो से एडवांस तक पढ़ाया जाता है वहाँ पे। ठीक है, फिर उनके ऐसे बच्चों के लिए लेवल ऑफ क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ऐसा बच्चा हो सकता है कि आ, समझने में थोड़ा टाइम लगाए, ठीक है, उसे क्वेश्चन करने में शुरू में टाइम लगेगा ही लगेगा, ऑब्वियस ही बात है। मतलब ये ऐसा नहीं कि उसका सिलेक्शन नहीं होगा, अच्छी तरह सिलेक्शन हो रहा है, क्योंकि I Q is a different thing, exposure is a different thing. अगर किसी बच्चे का एक्सपोजर कम है तो शुरू में वो क्वेश्चन करने में उसे टाइम लगेगा ही लगेगा। तो वो ऐसा नहीं कर सकता कि अब वो कोई बुक उठा ले, अब उसे ये नहीं पता लगेगा तीन सौ क्वेश्चन में से कौन से करूँ कौन से छोड़ूँ।
या मटेरियल में भर भर के क्वेश्चन होते हैं, तो हमने ग्रेडेड कर रखा है, टीचर से बात कर सकते हैं कि कौन कौन से करें। तो level of question, number of question, कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन करें पर चैप्टर, कहीं ऐसा तो नहीं बहुत कम किए, मेरे को सब तरह के जो यूजल, यूजली आस्क्ड क्वेश्चन है उनका एक्सपोजर ही नहीं मिला। या फिर एक बच्चा ऐसा हो सकता है एक, एक ही चैप्टर में इतना उलझ गया, करता ही रहा कि उसका बैकलॉग बहुत ज़्यादा हो गया। तो सबके each and everything will be taken care अगर आप यहाँ पे करोगे तो। Revision during the course is also very important. मतलब ऐसा नहीं कि हम एक बार करके रख दें और दिसंबर में सीधा खोलेंगे चैप्टर तो हमें अपनी राइटिंग ही समझ में नहीं आएगी, हमें समझ में नहीं आएगा क्या बोलना चाह रहा है, जबकि खुद ही लिखा होगा। तो इसलिए ड्यूरिंग द चैप्टर, जब ड्यूरिंग द कोर्स, जब कोर्स चल रहा है तब भी लगातार रिवाइज करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। उसके टूल्स भी है। रेगुलर एंड रेलिवेंट टेस्ट, ये ठीक है। बहुत सारे टेस्ट मार्केटिंग के लिए टेलीग्राम पे पड़े होते हैं, मतलब वो कोई बहुत टफ होगा, कोई बहुत ईजी होगा, दोनों के अलग-अलग पर्पस है। कुछ बहुत ईजी क्वेश्चन करने से बच्चे को फॉल्स कॉन्फिडेंस आ जाता है कि मेरे को तो अच्छा चल रहा है मेरी प्रिपरेशन, लास्ट में जाके उसे एकदम पता लगता है कि ये तो सब जंक था, ये तो जेई का लेवल ही नहीं। या फिर किसी, किसी का प्रिपरेशन अच्छा चल रहा है, उसने बहुत टफ पेपर दे दिया विच इज अनरियलिस्टिक पेपर, ये ठीक है, उससे उसका कॉन्फिडेंस ब्रेक हो जाता है। तो यहाँ पे ऐसा नहीं है, जेई में भी वेरीड डिफिकल्टी का पेपर आते हैं, ठीक है, कोई टफ रहता है, कोई ईजी रहता है, तो वो टेस्ट सीरीज में प्रॉपर प्लानिंग के साथ हम भी देते हैं ताकि बच्चे को हर चीज़ का एक्सपीरियंस हो जाए। तो वहाँ पे फिर एनालिसिस के फैक्टर भी होते हैं कि एवरेज कितना रहा, ये ठीक है, हाईएस्ट कितना आया, लोएस्ट कितना आया, जिससे बच्चा ये जज कर पाए कि अच्छा अगर कम आया है तो ये पेपर ही टफ है, क्योंकि एवरेज से तो मैं फिर भी बहुत अच्छा हूँ। तो उस तरह की जो मैट्रिक्स है, एनालिसिस मैट्रिक्स, वो आपको टेस्ट के साथ मिलेगा आपको कि आपने कहाँ इंप्रूव करना है, कहाँ आपने कमी कर दी है, या फिर क्या चीज़ आपका स्ट्रॉन्ग है। तो वो सारी एनालिसिस इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट। अगर फीडबैक ही अच्छी नहीं मिलेगी तो मैं तो गलत डायरेक्शन में वापस चला जाऊंगा। या फिर शॉर्ट नोट्स बनाना, पी वाई क्यू एडवांस के, पी वाई क्यू मेंस के। अब ऐसा हो गया कि कोई बच्चा जैसे प्रिपरेशन कर रहा है, अगर वो सारे पी वाई क्यू करने बैठ जाए मेंस के पिछले पाँच साल के, तो पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि इतने सारे क्वेश्चंस हैं और बहुत सारे क्वेश्चन उसमें रिपीटेड भी हैं। ये ठीक है, एक ही कॉन्सेप्ट बस डेटा चेंज कर करके अलग-अलग पेपर में आ गए। तो उन सारे क्वेश्चनों को करने का मतलब क्या है कि इनएफिशिएंट वे ऑफ प्रिपरेशन, मतलब मैं फालतू वो क्वेश्चंस कर रहा हूँ, एक जैसे क्वेश्चन है, एक बार कर लिया तो दूसरी बार, तीसरी बार, फोर्थ बार वही क्वेश्चन करने में मेरे को मजा तो आएगा कि अरे वाह मेरे से क्वेश्चन होगा, बट सेम ही क्वेश्चन ऑलरेडी कर चुके हैं, तो अब इसमें इंप्रूवमेंट कहाँ हूँ, मैंने डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस कहाँ किए, सेम टाइम में I could have done different type के क्वेश्चन, तो वो मेरे को फायदा दे सकता था एक्चुअल पेपर में। तो इसलिए पीवाई की जो मेंस है उसमें भी हम सेलेक्टेड क्वेश्चंस भी देते हैं बच्चों को। मतलब एक तो पूरा कॉम्प्रिहेंसिव दे दिया कि भाई जिसे करना है वो बोले नहीं मैं तो करूंगा, तो चल ठीक है तू भी कर ले। और किसी को सेलेक्टेड चाहिए कि जो एसेंस है पेपर्स का वो वाले क्वेश्चंस मेरे को मिल जाए ताकि मेरा टाइम वेस्ट ना हो, तो that also we will give you. मतलब कहने का मतलब है कि जितना तुम सोच भी नहीं सकते उससे भी better customization, better services are available. तुम दिमाग में जो जो प्रॉब्लम सोच भी नहीं सकते उसके सोल्यूशन हमारे पास है। क्यों? क्योंकि हमने हजारों बच्चों को पिछले चार साल में पढ़ाया है और every year we have become better. मतलब हमारी जो ऑफरिंग है वो और बेटर और बेटर और उसको पॉलिश करके किया गया। तो that's it. I hope you will be preparing well. अगर आपने 2025 के लिए ड्रॉप लेने का सोचा है तो ये आपको समझ आना चाहिए कि ये जो क्रूशियल टाइम है अभी से लेकर दिसंबर तक, मतलब क्रूशियल तो उसके आगे भी छः महीने हैं। बेसिकली अब जो जेई का प्रिपरेशन है वो दो तीन पड़ाव में डिवाइड कर सकते हैं और ईच पड़ाव के बीच में जो टाइम है उसको एफिशिएंटली यूज करना, उन पड़ाव के बीच में जो टाइम अवेलेबल है उसके अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन को जिसे बोलते हैं ना कि प्लान करना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. अगर कोई बच्चा मान लीजिए पहली बार प्रिपरेशन कर रहा है और एक्सपोजर बिल्कुल जीरो के बराबर है, अगर वो अभी से बहुत सारे एडवांस के क्वेश्चन करता हुआ करने की कोशिश करेगा तो उसका एक महीने बाद ही बैकलॉग आ जाएगा। तो वो मतलब जहाँ पे वो पहले एनिमी से लड़ने वाला है, ये ठीक है, मान लिया मेंस है, मेंस से लड़ने के लिए आपको तलवारबाजी चाहिए, ठीक है, और मान लिया बाद में एडवांस आएगा जिससे आपको मान लिया धनुष से लड़ने के लिए महारत हासिल होनी चाहिए। अब आप धनुष और तलवार एक साथ सीख रहे हो, मान लिया बिल्कुल जीरो लेवल पे, तो ना तो हो सकता है धनुष में पारंगत हो पाओ ना तलवार में पारंगत हो पाओ, और वो मेंस तुम्हें वहीं मार दे जनवरी के अंदर। कहने का मतलब क्या है कि पहले हमें अपनी उन कैपेबिलिटीज़ पे काम करना चाहिए जो हमें सबसे पहले चाहिए होगा। तो मेंस में जो पेपर हैंडल करने का तरीका है, जो लेवल ऑफ क्वेश्चंस है, वो उतना हाई है ही। तो अगर दोनों मैनेज हो रहा है मेंस प्लस एडवांस, बहुत ही अच्छी बात, बट जो बच्चा पहली बार तैयारी कर रहा होगा उसके लिए it will be very difficult. तो उसको एक ऑप्टिमम प्रिपरेशन को तोड़ना, अब उसमें बच्चों के आईक्यू भी अलग-अलग होते हैं, तो किसी को एक ब्लैंकेट आर्ग्यूमेंट भी नहीं दिया जा सकता, ब्लैंकेट सोल्यूशन भी नहीं दिया जा सकता, ऐसे कर लेना, क्योंकि दो बच्चों के आईक्यू अलग-अलग है। एक बच्चा क्या करेगा, पूरा थ्योरी पढ़ेगा, मेंस की अच्छी प्रैक्टिस करेगा, फिर उसके बाद डेली एक डेढ़ घंटा एक्स्ट्रा बचा होगा, तो वहां पे वो क्या करे। दूसरा बच्चा क्या होगा कि वो पूरा थ्योरी पढ़ सकता है बट मेंस के क्वेश्चन उससे पूरे नहीं हो पाते, तो उसको फिर मेंस के क्वेश्चन के अंदर से भी बताना पड़ेगा कि तू ये वाले क्वेश्चन करे तो फिर तेरा बेस्ट आउटकम आएगा। तो इस तरह की जो सारी चीज़ें हैं दे आर वेरी इंपॉर्टेंट, उसको निगलेक्ट नहीं करना चाहिए। आप जहां से भी प्रिपरेशन करें try to give your hundred percent, पहला चीज़। दूसरा, अगर आपको कुछ भी दिक्कत दिखाई दे रही है कि ये मेरे साथ प्रॉब्लम है, तो उस पर प्रोएक्टिव होकर स्टेप्स लें, उसको छोड़े ना, उसकी तरफ आंख बंद ना करें, वो अपने आप सॉल्व नहीं होगा। और अगर आपने एक बार वो एक दो चीज़ें सॉल्व करी, then you will gain confidence within yourself कि आई कैन डू इट. वरना बहुत सारे बच्चों को यही नहीं पता होता कि पता नहीं आईआईटी में सेलेक्ट होने के लिए कितना ही इंटेलिजेंट होना पड़ता है। ऐसा कुछ नहीं। अगर एक एवरेज आईक्यू का बच्चा है, जिसे मतलब एवरेज आईक्यू अब हम नापेंगे कैसे, उसको मैं ऐसे बोलता हूँ, आपने चाहे जैसे हमारे एडमिशन नहीं लिया कोई बात नहीं, आप हमारे यूट्यूब पे जाओ, उसका एक मतलब एक चैप्टर के डेढ़ दो घंटे के लेक्चर देखो। अगर तुम्हें लगता है कि वो मेरे को 80 परसेंट समझ में आ रहा है, उसका मतलब कि I Q is perfectly fine and you can easily get through JEE अगर आपकी प्लानिंग अच्छी है, भले आपने पहले कुछ भी ना किया हो। अगर आपकी प्लानिंग अच्छी है, आप अभी भी बहुत अच्छी रैंक ला सकते हो, provided each and everything should be efficiently put together कि अभी से लेके मेंस वन, मेंस वन से लेके मेंस टू, मेंस टू से लेके एडवांस, ये जो तीन स्लॉट्स हैं उसमें आपकी जो प्रिपरेशन है वो इफेक्टिव होना चाहिए, प्लानिंग इसी हिसाब से होना चाहिए। मतलब अपने कोर्स को हमें ऐसे ब्रेक करना है इन तीन स्लॉट्स में रखने के लिए कि एफिशिएंट प्रिपरेशन हो। इसी नोट के साथ ऑल द वेरी बेस्ट।